हलो माई डियर स्टुडेंट्स आज फिर से बॉस बायो एराना चैनल पे आप लोग का स्वागत है आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ एक पहतरीन सा टॉपिक BMR वसल मिटबॉलिक रेट आपको पता होना चाहिए कि जब आप रेस्ट स्टेट में होते हो जैसे कि आप सो रहे होते हो तो उस समय भी हमारा बड़ी इनर्जी खपत करता है और इसे ही हम लोग करते हैं BMR अगर आपके माइंड में एक सवाल चल रहा होगा कि सर अगर हम सो रहे हैं तो उस समय आखिर हमारा बड़ी इनर्जी का यूज क्यों करेगा हमारे बड़ी को इनर्जी क्यों चाहिए तो आपको पता होना चाहिए कि उस समय भी आपका जो internal organs है जैसे कि brain, kidney, heart, digestive system ये सब वर्क करते रहते हैं और इन्हें वर्क करने के लिए इनर्जी का जड़ोत परता है तो आप कर सकते हो the energy required by our body when we are in rust state ये depend करता है हमारे height, हमारे weight और हमारे edge पे अगर आपका BMR ज्यादा है तो ये बहुत ही खुसी की बात है क्योंकि आप अगर जितना जितना भी आप fatty food खालो आप वो fats gain नहीं कर पाओगे और आपका weight उतना नहीं बढ़ेगा आप healthy रहोगे अगर आप चाहते हो अपना BMR पता लगाने के लिए इसके लिए एक formula है जो कि दिया गया था Harris Bandic के द्वारा यह जो Harris Bandic है इन्होंने male के लिए formula अलग दिया और female के लिए formula अलग दिया जैसे कि आप देख सकते हो for male यह formula है और female के लिए यह आप इस formula के मदद से आसानी से चुटकी बजाते हुए आप simple way में अपना BMR पता कर सकते हो और एक बात और जान लो यह person to person अलग होता है सभी में BMR सेम नहीं होता है और इसे डरने की बात नहीं है अगर मेरे में BMR कुछ है तो हो सकता है आप में कुछ हो मैं भी healthy हूँ और आप भी healthy हो अगर आप चाहते हो कि आपको एक दिन में कितना calorie चाहिए तो आपका जो BMR आया था उसे आप multiply कर दो percentage activity level जो की नीचे दिया हुआ है PAL percentage activity level अगर आप low active हो अगर आप सुस्थ हो तो आपका percentage activity level होगा 1.5 अगर आप moderate active हो कभी कवार exercise कर लिया करते हो तो आपका percentage activity लेवल होगा 1.7 अगर आप high active हो बहुत ही जाद active हो तो आपका percentage activity level होगा 1.9 मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा थैंक्स